नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SWARMAYI TIMES में। देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों के साथ मैं हूं सृष्टि पांडे। खबरों को जानेंगे विस्तार से, उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। नासा के ओरायन कैप्सूल ने भेजी पृथ्वी की पहली तस्वीर, लगातार बढ़ रहा चांद की ओर। CHHATTISGARH में यूडीटी प्रमोशन के पूर्व सीनियरिटी लिस्ट में होगा संशोधन, जारी किया गया निर्देश। अंबागढ़ चौकी स्थित सर्किट हाउस में मुख्यमंत्री ने अधिकारियों की ली समीक्षा बैठक। जानेंगे खबरों को विस्तार से। नासा ने करीब 50 साल बाद कल बुधवार को चंद्रमा पर अपने मिशन को फिर से लॉन्च कर दिया। इस लॉन्चिंग के बाद इस मून मिशन को आज एक और बड़ी कामयाबी मिली है। दरअसल space launch system Orion capsule ने बयानबे हजार किलोमीटर की दूरी से पृथ्वी की पहली तस्वीर भेज दी है और वही यान 8,800 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चांद के ऑर्बिट की तरफ आगे बढ़ रहा है। बता दें कि ये नासा के आर्टेमिस चंद्र कार्यक्रम का पहला मिशन है और 2025 में वह अपने तीसरे मिशन द्वारा अंतरिक्ष यात्रियों को चंद्रमा पर उतारने की योजना पर काम कर रहा है। इसी के साथ नासा ने चांद के समीप जाने से पहले उसकी सतह से 60 मील ऊपर ओरायन उपग्रह से परीक्षण की योजना बनाई है। यूडीटी प्रमोशन के लिए पूर्व विभाग अपनी तैयारी में जुटा है। हालांकि अभी तक किसी भी प्रकार के निर्देश स्पष्ट नहीं है, लेकिन तैयारियां अभी से शुरू कर दी गई है। बता दें कि इन सबके बीच रायपुर संभाग के शिक्षकों की संभाग स्तरीय सीनियरिटी लिस्ट में संशोधन होगा और इसके चलते संयुक्त संचालक के कुमार ने निर्देश जारी कर दिया है, जिसमें कहा गया है कि सारंगढ़ बिलाईगढ़ के जिला बनने के बाद वो जिला बिलासपुर संभाग में चला गया है, पर इससे पहले बिलाईगढ़ रायपुर संभाग में और सारंगढ़ बिलासपुर संभाग में था, लेकिन अब नया जिला बनने के बाद सारंगढ़ बिलाईगढ़ बिलासपुर संभाग में चला गया है और इसलिए नई सीनियरिटी लिस्ट संभाग स्तर पर बनाने का निर्देश दिया गया है। इसी के साथ लिस्ट में सुधार के लिए 17-18 नवंबर को दावा आपत्ति की भी मांग की गई है। CHHATTISGARH के अंबागढ़ चौकी स्थित सर्किट हाउस में अधिकारियों की समीक्षा बैठक की गई, जिसमें मुख्यमंत्री ने हाट बाजार के साथ-साथ पेयजल को लेकर आर्सेनिक की समस्या और सुपोषण वाटिकाएं बनाने पर चर्चा की गई। उन्होंने कहा कि बच्चों को बताएं कि यह वाटिका उनके पोषण के लिए कितनी उपयोगी है और इसी के साथ रूरल इंडस्ट्रियल पार्क की भी मार्केट एनालिसिस की जाए, क्योंकि यह प्राइवेट सेक्टर से प्रतिस्पर्धा होगी। इसी के साथ अधिकारियों से कहा गया कि परफॉर्मेंस गारंटी वाली सड़क पर भी तत्काल पैच वर्क होना चाहिए। बता दें कि मुख्यमंत्री BHUPESH BAGHEL अंबागढ़ चौकी स्थित सर्किट हाउस में अधिकारियों के साथ बैठक में योजनाओं की समीक्षा कर रहे हैं और उन्हें जरूरी दिशा निर्देश भी दे रहे हैं। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेटेस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।